Guys welcome back to my YouTube channel trading with Priyanka Kashyap. I hope आज आपने finnifty में ट्रेड करके अपना प्रॉफिट, स्मॉल प्रॉफिट आपने कैप्चर किए होंगे, क्योंकि आज मार्केट हमारी ऑलमोस्ट सारा दिन ही कंसोलिडेट थी, बट आज मार्केट में हमें कुछ ट्रेड थी जिससे आज हम अपना प्रॉफिट कमा सकते थे। तो अभी हम बात भी करेंगे कि आपको आज मार्केट में किस तरीके से ट्रेड लेना था। हमने कल आपको मार्केट में बताया था कि मार्केट में हमारे बियरिश पैटर्न बने हुए हैं बड़े टाइम फ्रेम पर, लेकिन साथ के साथ हमने आपको ये भी बता दिया था कि मार्केट में अगर कोई न्यूज़ आती है फॉरेन मार्केट की तरफ से तो हमारी मार्केट के फिर चांसेस हो सकते हैं कि मार्केट हमारी अपसाइड मूव कर सकती है, लेकिन चार्ट के अकॉर्डिंग तो हमारी मार्केट के डाउन साइड के मूव थे। लेकिन हमने कल आपको जो रजिस्टेंस और सपोर्ट बताया था कि आपको अपने रजिस्टेंस और सपोर्ट के अकॉर्डिंग आपको ट्रेड करना है, तो आज मार्केट ने एग्जैक्ट हमारे रजिस्टेंस और सपोर्ट जो कल आपको बताए गए थे उसके तरीके से ही मार्केट ने आज ट्रेड किया है। तो I hope आपने कल वाली हमारी वीडियो को देखकर आज मार्केट से काफ़ी सारा प्रॉफिट कमाया होगा, क्योंकि आज nifty में भी जो हाँ, nifty में भी आप अच्छे से ट्रेड कर सकते थे और nifty ने आज हमारा काफ़ी अच्छा मूव दिया है, पुट साइड भी और कॉल साइड भी। तो आपको इस तरीके से आपको ट्रेड लेना होता है कि आप मार्केट्स में से चाहे आप finnifty में ट्रेड करें, चाहे आप बैंक nifty में करें या फिर आप nifty में करें, किसी मर्जी में आप ट्रेड करें, आपको प्रॉफिट कमाना आना चाहिए। और वो आप किस लिए कैसे कमा सकते हैं जब आपको technical analysis आती है, क्योंकि अपनी वीडियो में डेली हम आपको technical analysis सिखाते भी हैं। तो चलिए फिर आज की वीडियो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में भी हम बहुत ज़्यादा technical analysis सीखने वाले हैं जो आपके लिए नेक्स्ट डे ट्रेड लेने में हेल्पफुल होती है। और दूसरा, हम कल के लिए रजिस्टेंस सपोर्ट के बारे में जानेंगे कि माँ के आपके लिए वो कौन से लेवल्स होंगे जिन पर आप ट्रेड कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आज की मार्केट का ओवरव्यू ही ले लेते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको technical analysis सीखनी है तो आप हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव मार्केट के दौरान जो कुछ भी candlestickpattern, chart patterns या ट्रेंड लाइन या मार्केट कंसोलिडेट होती है उसके बारे में हम टाइम टू टाइम आपको अपडेट कर देते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये हमारा telegram channel है और हमने आज आपको मॉर्निंग में ही बता दिया था कि मार्केट में यानी nifty ने जो था थर्टी मिनट में एक पिन बार कैंडल फॉर्म की थी और उसके हमने आपको बता दिया था कि अगर मार्केट हमारे यहाँ से सत्रह सात सौ बीस के लेवल को ब्रेक करती है तो मार्केट हमारी अपसाइड जाएगी। हमें अभी हमने आपको बताया है कि आज हमारी finnifty तो थोड़ी कंसोलिडेट थी, सारा दिन थोड़ी कंसोलिडेट थी, लेकिन आप nifty में भी ट्रेड करके अपना प्रॉफिट कमा सकते थे।
और उसके बाद अगर हम देखें तो nifty में आप जानते ही हैं कि 720 के बाद हमारी मार्केट कितनी ज़्यादा अपसाइड यहाँ से गई थी। और उसके बाद अगर आप देखें तो finnifty यहाँ पर हमारी कंसोलिडेट थी। और हमने आपको ये बता दिया था कि ये अपने रजिस्टेंस पर कंसोलिडेट है और जिस भी साइड इसका ब्रेक होगा आप एंट्री ले सकते हैं। और हमने आपको ये भी बताया था कि आज finnifty में जो था हमारा ओपन हाई सेम बना हुआ था, अगर उसका हाई ब्रेक हुआ तो अपसाइड एंट्री जाएगी, क्योंकि आपको हमने ओपन हाई सेम की स्ट्रेटेजी बताई हुई है कि अगर ओपन हाई सेम हमारा मार्केट में बनता है तो नौ सत्रह पर आप उसी कैंडल का स्टॉप लॉस लग, उसी कैंडल के हाई का स्टॉप लॉस लगाकर आप अपनी पुट साइड एंट्री बनाकर चल सकते हैं। लेकिन अगर हमारा finnifty में हाई ब्रेक हो जाता है तो हमारी फिर कॉल साइड एंट्री बनती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। और यहाँ पर फिर आप देख भी सकते हैं जिस साइड हमारी इस कंसोलिडेशन का ब्रेक हुआ था उसके बाद मार्केट हमारी यहाँ से कितनी ज़्यादा अपसाइड गई थी। और मार्केट ने जो आज हाई बनाया है वो हमारा अठारह छः सौ दस के आसपास यहाँ पर बनाया है। और उसके बाद भी अगर हम यहाँ पर बात करें तो हमने आपको ये भी बता दिया था कि जो finnifty में है हमारा इवनिंग स्टार पैटर्न बना हुआ है 15 मिनट में, तो यहाँ से आपको जब इसका लो ब्रेक होना है तो आप यहाँ से अपनी पुट साइड एंट्री बनाकर चल सकते हैं। तो यहाँ से भी अगर आप देखें तो हमने यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि ये हमारा जब इवनिंग स्टार का कैंडल का लो ब्रेक हुआ था तो यहाँ से भी आप अपनी एक पुट साइड एंट्री बनाकर चल सकते थे। और उसके बाद जब इसका हाई ब्रेक हुआ था तो हमने आपको बता दिया था कि जब finnifty का रजिस्टेंस ब्रेक हुआ तो हमें अगेन अपना अप साइड हमें मूव मिलेगा और वो हमारा गई भी थी कैंडल। और nifty ने भी यहीं पर हमारा 15 मिनट का मॉर्निंग स्टार पैटर्न फॉर्म किया है। तो और यहाँ से हमारा ये डब्लू पैटर्न भी बना था और उसके बाद finnifty ने भी काफ़ी ज़्यादा 50 पॉइंट्स हमारी यहाँ से अप साइड गई थी। तो इसी तरीके से हम लाइव मार्केट के दौरान आप हक, आपको हर चीज़ बताते रहते हैं कि मार्केट में क्या फॉर्म हो रहा है। तो आप भी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए फिर आज की मार्केट का सबसे पहले ओवरव्यू लेते हैं। ये हमारा फाइव मिनट का चार्ट है और ये आज की मार्केट की हमारी जो ट्रेड किया है वो है। तो आपको हमने जो कल लेवल बताए थे वो थे हमारे अठारह हज़ार चार सौ इक्यानवे का। फिर हमने आपको बताया था कि अट्ठारह हज़ार पाँच सौ दस का लेवल और then हमने आपको अट्ठारह हज़ार पाँच सौ सतासठ का लेवल बताया था और फिर हमने आपको अट्ठारह हज़ार छः सौ उन्नीस का लेवल हमने आपको कल को ये बताया था कि आपके लिए ये लेवल रजिस्टेंस की तरह एक्ट करेंगे। और डाउन साइड के लिए जो हमने आपको लेवल बताया था वो था हमारा अठारह चार सौ चौबीस का। आप जैसे कि जानते हैं कि आज मार्केट ने हमारी गैप अप ओपनिंग दी थी, यानी मार्केट ने जो हमारा यहाँ से दो दिन से जो इम्पोर्टेंट रजिस्टेंस मार्केट बार बार बना रही थी, यानी अट्ठारह हज़ार पाँच सौ दस का, तो आज मार्केट ने उसका गैप अप ओपनिंग देकर मार्केट ने उसके यहाँ से इसको ब्रेक कर दिया था इस लेवल को, यानी 18,510 के लेवल को। और मार्केट फिर हमारे यहाँ से डाउन साइड आई थी, यानी 18,440 मार्केट हमारे यहाँ से आई थी, यानी ऑलमोस्ट मार्केट यहाँ पर हमारी 90 पॉइंट्स डाउन थी। तो यहाँ से आप अपनी एक पुट पोजीशन को बनाकर चल सकते थे। आप देख सकते हैं कि इसका ओपन हाई यहाँ पर सेम था, तो आपको 9:17 पर अपनी पुट साइड एंट्री बनाकर आप ट्रेड कर सकते थे। और उसके बाद अगर आप यहाँ पर देखें तो हमने आपको ये स्ट्रेटेजी पहले भी बताई हुई है और आज फिर से दोबारा से आपको रिपीट कर रहे हैं कि जब हमारा प्रीवियस डे का हाई ब्रेक हो जाता है, यानी प्रीवियस डे का हाई यानी जो कि हमारा यहाँ पर मंडे का था, यानी 18,510 जो हमारे लिए हाई बना हुआ था, मार्केट ने आज जब उस हाई को ब्रेक किया और मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट हुई, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब यहाँ पर ये मार्केट कंसोलिडेट हुई तो आपको यहाँ से अपनी एक कॉल साइड पोजीशन बनाकर चलनी थी। तो यहाँ पर आप अपनी कॉल साइड पोजीशन बनाकर चल सकते थे, क्योंकि मार्केट ने इस लेवल की, ये जो लेवल हमारा ये 18,510 का था, ये पहले हमारे लिए रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था। जब इसका ब्रेक हुआ तो इसी लेवल को मार्केट ने फिर सपोर्ट की तरह एक्ट करना यहाँ पर स्टार्ट कर दिया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट ने फिर इसका कितना ज़्यादा सपोर्ट लिया है। और जब मार्केट ने इसके ओपन हाई को यहाँ से ब्रेक किया तो यहाँ पर आपकी डेफिनेटली एक कॉल साइड पोजीशन बनती थी। और दूसरा हमारा ये एक पैटर्न भी था, आज हम आपको इस नए पैटर्न के बारे में बता रहे हैं। ये हमारा इनसाइड कैंडल फॉर्मेशन होती है, यानी जो ये नेक्स्ट कैंडल है ये प्रीवियस कैंडल के इनसाइड बनी हुई है। तो इसका जब हाई ब्रेक होता तो भी आप अपनी एंट्री को ले सकते थे, यानी आपको यहाँ पर तीन कंफर्मेशन मिल चुकी थी। सबसे पहली कंफर्मेशन कि प्रीवियस डे का हाई ब्रेक था, दूसरी कंफर्मेशन जो लेवल हमारे लिए पहले रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था वो हमारे लिए सपोर्ट की तरह अब एक्ट करना स्टार्ट कर दिया था। और हमारी जो थर्ड कंफर्मेशन थी वो थी हमारी ये इनसाइड कैंडल फॉर्मेशन, यानी इन तीनों के बेसिस पर आपको कॉल साइड आपकी पोजीशन बन रही थी, तो यहाँ पर आप अपनी कॉल साइड एंट्री को बनाकर चल सकते थे। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। और उसके बाद जो हमने आपको लेवल बताया था 18,567 का, अगर आप 5 मिनट के हमने आपको बताया हुआ है कि जब हमारा कोई इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस या सपोर्ट ब्रेक होता है तो उसके ब्रेक होने के बाद आफ्टर रीटेस्ट जब उस कैंडल का हाई ब्रेक हो तब आपको एंट्री लेनी होती है। लेकिन अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो ये अट्ठारह पाँच सौ सतासठ के ऊपर कोई भी कैंडल सस्टेन नहीं है। अगर यहाँ पर सस्टेन है तो उसने अपनी प्रीवियस के कैंडल के हाई को ब्रेक नहीं किया है। तो यानी यहाँ पर जो ये लेवल था हमारे लिए अठारह पाँच सौ सतासठ का, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट लेवल आज के लिए मार्केट में था।
मार्केट हमारी यहाँ पर काफ़ी देर तक सिर्फ 40 पॉइंट्स के बीच में ही यहाँ पर मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा ट्रेड किया है। तो ये लेवल हमारे लिए कल के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब मार्केट ने पहले इसी लेवल को रजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रही थी, यानी मार्केट जो थी इसके डाउन साइड थी, और जब कैंडल ने इसके हाई को ब्रेक किया और फिर अब जो मार्केट है वो इसके अप साइड ट्रेड कर रही है। पहले इसके डाउन साइड ट्रेड थी, अब मार्केट जो है इसी लेवल के अप साइड ट्रेड कर रही है। यानी पहले ये लेवल हमारे लिए रजिस्टेंस था, अब ये लेवल हमारे लिए सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी कि पहले जो मार्केट होती है वो हमारे रजिस्टेंस की तरह एक्ट करती है, लेकिन जब उसका ब्रेकआउट होता है तो वो फिर लेवल हमारे लिए सपोर्ट की तरह एक्ट करना स्टार्ट कर देता है। जिस तरीके से अभी हमने आपको यहाँ पर बताया कि पहले जो ये था अठारह पाँच सौ दस का लेवल था, ये हमारे लिए रजिस्टेंस बना हुआ था। जब इसका ब्रेक हुआ तब अब ये हमारे लिए सपोर्ट की तरह काम करना स्टार्ट कर दिया। तो आज की मार्केट की बात करें तो एक्सपायरी थी हमारी, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये बिल्कुल भी प्रीमियम यहाँ से हमारा नहीं बढ़ रहा था, लेकिन यहाँ पर आप अपने छोटे-छोटे प्रॉफिट्स को यहाँ पर कैप्चर कर सकते थे। एक तो आप यहाँ की आपकी बहुत अच्छी कॉल पोजीशन बनती और दूसरी आपकी यहाँ से पुट पोजीशन बनती। तो हमने भी सिर्फ आज finnifty में इन दोनों के बेसिस पर ही ट्रेड किया है और बाकी हमने जो ट्रेड किया था वो nifty में किया था, क्योंकि हम आपको बताते हैं कि जो technical analysis हम आपको इसमें सिखा रहे हैं finnifty में, वही technical analysis हमारी सेम nifty में भी अप्लाई होती है। आप चाहे nifty में ट्रेड करें, चाहे बैंक nifty में करें, किसी में भी करें। और अपने telegram channel पर तो हम आपको nifty के और बैंक nifty के दोनों के लेवल्स प्रोवाइड करवाते हैं और दोनों के बारे में ही भी हम आपको बताते हैं कि मार्केट में इस दौरान nifty में क्या पैटर्न है, बैंक nifty में क्या पैटर्न है। टेलीग्राम पर हम लाइव मार्केट के दौरान इन तीनों के बारे में आपको अपडेट करते हैं। तो आज मार्केट में बाकी हमारा कुछ भी नहीं था। अगर 15 मिनट के टाइम फ्रेम की बात करें तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट में हमारी कोई भी कैंडल में अच्छा वॉल्यूम नहीं है। जो कैंडल जितनी अप साइड गई है वापस अगेन वो उतनी ही डाउन साइड आई है। अगर आप स्टार्टिंग से अगर आप आज यहाँ पर अपने प्रीमियम को होल्ड करके चलते तो आप देख सकते हैं कि प्रीमियम हमारा डीके हो रहा था, तो यहाँ पर आप इसको होल्ड भी आप नहीं कर सकते थे। तो आज की एक्सपायरी तो हमारी थोड़ी सी वैसे ही थी, लेकिन कल हमने आपको बताया था कि कल हमने यहाँ से अपने काफ़ी सारे जैकपॉट ट्रेड्स कैप्चर किए थे। कल हमारे जैकपॉट ट्रेड्स थे, लेकिन आम आप जानते हैं कि हर रोज़ मार्केट देती नहीं है, कभी-कभी तो आपके स्टॉप लॉस भी लगते ही हैं, मार्केट हमेशा एक जैसी नहीं रहती है। अगर 30 मिनट के टाइम फ्रेम की बात करें तो आप यहाँ पर इन सभी पैटर्न्स को अगर आप यहाँ पर देखें तो ये हमारा यहाँ पर शूटिंग स्टार पैटर्न था, ये भी हमारा फिर शूटिंग स्टार था, ये सारे हमारे यहाँ पर बियरिश पैटर्न थे और ये जो सभी की सभी कैंडल्स थी ये हमारी इसी लेवल के डाउन साइड थी, यानी अठारह हज़ार पाँच सौ के लेवल पर ही ये हमारी यहाँ पर कंसोलिडेट थी, कोई भी कैंडल हमारी अपसाइड नहीं थी। तो मार्केट का जो मूव था वो नज़र आ रहा था कि मार्केट हमारी डाउन साइड आएगी, तो लेकिन मार्केट ने फिर जितनी वो हमारे यहाँ से हम इस लेवल के ब्रेक होने पे एंट्री ले रहे थे वो उतनी ही वापस अपसाइड भी गई थी। तो यहाँ से हमारे स्टॉप लॉस थोड़े हिट ज़रूर हुए हैं। एक स्टॉप लॉस हमारा यहाँ से finnifty में आज हिट हुआ है, लेकिन अगर ओवरऑल की बात करें तो आज मार्केट से हमने दो या तीन ट्रेड करके हमने काफ़ी सारा प्रॉफिट कमाया है। अगर nifty की बात करें तो आज आप देख सकते हैं कि nifty में हमारा कितना अच्छा मूव था। यहाँ पर आप यहाँ पर देख ये देख ही सकते हैं, ये देखिए यहाँ से आपकी कितनी अच्छी कॉल पोजीशन बनती, यहाँ से आपकी इतनी अच्छी एक पुट पोजीशन बनती, और फिर अगेन हमारा यहाँ पर ये डब्लू पैटर्न फॉर्मेशन थी। इसके बारे में भी हमने आपको बता दिया था कि आप यहाँ पर जब इसकी नेकलाइन ब्रेक होगी तो आप अपनी एंट्री को ले सकते हैं। और उसके बाद देखें तो मार्केट हमारी यहाँ से भी काफ़ी ज़्यादा अपसाइड गई है। तो आप ज़रूरी नहीं है कि आप finnifty में ट्रेड करें, आप nifty में भी ट्रेड करके प्रॉफिट कमा सकते हैं, बशर्ते आप अगर डेली हमारी वीडियो को देखते हैं और उसकी technical analysis पार्ट को अच्छे से समझते हैं कि हमारे कौन से पैटर्न्स बने हुए हैं। आज थर्टी मिनट में हमारा ये इतना अच्छा इवनिंग स्टार पैटर्न हमारा यहाँ पर बना हुआ था। कल हमारा जब इवनिंग स्टार पैटर्न बना था तो हमारी कितनी अच्छी ट्रेड गई थी, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये हमारा यहाँ पर इवनिंग स्टार पैटर्न था और कितनी ज़्यादा मार्केट हमारी डाउन साइड आई थी। लेकिन आज जब ये हमारा पैटर्न फॉर्म हुआ तो मार्केट ने हमारा उतना ज़्यादा मूव नहीं दिया। तो ज़रूरी नहीं है कि हर रोज़ की हमारे वो पैटर्न्स फॉलो हों, लेकिन पैटर्न्स पर ट्रेड करना अपनी technical analysis के हिसाब से कि वो रजिस्टेंस पर पैटर्न बने हैं, उनका लो ब्रेक हुआ है या फिर उनमें वॉल्यूम है, यानी उन किस तरीके से आपको ट्रेड लेना है वो चीज़ मैटर करती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब इवनिंग स्टार पैटर्न फॉर्म हुआ तो यहाँ से भी मार्केट हमारी डाउन साइड आई है, तो यहाँ से आपको अपनी पोजीशन लेनी ही होती है। ये दस में से आपके सिर्फ दो ही स्टॉप लॉस हिट हो सकते हैं, अदरवाइज एट ट्रेड्स आपकी उसी पैटर्न पर आपकी हमेशा सक्सेसफुल रहेगी अगर आप अच्छे से तरीके से उसको रूल्स को फॉलो करके आप ट्रेड करते हैं तो। तो चलिए फिर अब ये जान लेते हैं कि कल हमारी मार्केट में हम किस तरीके से ट्रेड करेंगे, यानी कौन से वो लेवल्स होंगे जो हमारे लिए रेजिस्टेंस और सपोर्ट की तरह एक्ट करेंगे। सबसे पहले हम अपने अप साइड के लेवल्स के बारे में जानते हैं कि कल आपके लिए रेजिस्टेंस की तरह कौन से लेवल एक्ट करेंगे। तो जो सबसे पहले हमारा अप साइड का लेवल रहेगा, अगर अठारह छः सौ का लेवल ब्रेक होता है तो 18,675 ये आपके लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करने वाला है कल को। यहाँ पर आप इसको लगा लीजिएगा। और नेक्स्ट ये है हमारा, अगर अठारह छः सौ का लेवल ब्रेक होता है तो वो हमारे लिए मेन रेजिस्टेंस की तरह अभी भी बना हुआ है, क्योंकि मार्केट ने जो आज क्लोजिंग दी है वो इसी लेवल के डाउन साइड दी है, तो अठारह छः सौ आपके लिए मेन रेजिस्टेंस रहेगा। उसके बाद अठारह हज़ार छः सौ पिचहत्तर का लेवल आपके लिए रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। देन होगा अठारह हज़ार सात सौ बयालीस का लेवल, ये आपके लिए नेक्स्ट रजिस्टेंस रहेगा। और देन अगर मार्केट में कोई अपसाइड मूव आता है तो उसके बाद जो है वो होगा हमारा 18,793 का लेवल। ये आपके लिए मेन रेजिस्टेंस की तरह कल को एक्ट करने वाले हैं। तो चलिए अब डाउन साइड के लिए लेवल्स देखते हैं जो आपके लिए सपोर्ट की तरह एक्ट करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारा सपोर्ट रहेगा वो होगा हमारा 18,500, यहाँ पर आप 37 लगा लीजिएगा, ये रहा हमारा 37 का लेवल, ये आपके लिए मेन सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। और देन जो आपके लिए इम्पोर्टेंट सपोर्ट होगा फिर वो होगा 18,492 का लेवल, ये हमारे लिए नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा। और देन हमारे लिए जो सपोर्ट है वो है 18,382 का लेवल, ये आपके लिए नेक्स्ट सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। आई होप आपको ये अपने सपोर्ट अच्छे से समझ में आ गए होंगे। इन जब इन लेवल का ब्रेक हो या आफ्टर रिटेस्ट आप इन पर अपनी एंट्री को लेकर चल सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो please subscribe my YouTube channel. Thank you.